हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो किरण का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तिरसठ सौ प्लस, उसका अगला पार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा 112 नंबर है, मुगल काल में जिस भूमि का स्वामित्व सीधे सुल्तान का होता था उसे क्या कहते थे? मुगल काल में जिस भूमि का स्वामित्व सीधे सुल्तान का होता था उसे क्या कहते थे? तो उसे कहते थे खालिस। उसे क्या कहते थे? खालिस या खालिस भूमि। और मुगल काल में जो कि गैर मुसलमान से भूमि कर लिया जाता था उसे कहते थे खराज। और वही मुसलमान से लिया जाने वाला भूमि कर को क्या कहते थे? उश्र। गैर मुसलमान से जो भूमि कर लेते थे उसे खराज कहते थे और मुसलमान से लिया गया भूमि कर उश्र कहते थे। आगे देखेंगे 113 नंबर हो जाएगा। 113 नंबर है, मंसूर चित्रकार किस सुल्तान के राज दरबार में रहता था? मंसूर जो चित्रकार था किस सुल्तान के राज दरबार में रहता था? तो ये जहांगीर के राज दरबार में रहता था। और अबुल हसन भी जहांगीर के दरबार में रहते थे। शाहजहां के दरबार दरबार में कहेगा तो मोहम्मद फ़कीर हो जाएंगे और मीर हासिम। शाहजहां के दरबार में रहते थे मोहम्मद फ़कीर और मीर हासिम। अकबर के दरबारी चित्रकार कहेगा तो दसवंत और बसावन हो जाएंगे। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा 114 नंबर है, भारत पर तैमूर लंग का आक्रमण कब हुआ था? भारत पर तैमूर लंग ने आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में और उस समय शासनकाल था नसीरुद्दीन मोहम्मद का। आगे देखेंगे 115 हो जाएगा, किस शासक को अभिनव भारताचार्य कहा जाता है? महाराणा कुंभा को अभिनव भारताचार्य कहा जाता है। राजा मानसिंह अकबर के प्रधान सेनापति था जो कि हल्दीघाट के युद्ध लड़ा था। हल्दीघाट के युद्ध लड़ा था महाराणा प्रताप सिंह के बीच, महाराणा प्रताप सिंह के साथ, और ये अकबर के महान सेनापति था। और हल्दीघाटी के युद्ध का कब हुआ था? 1576 में मानसिंह और महाराणा प्रताप के बीच। महाराणा कुंभा कौन था? तो ये मेवाड़ का एक शासक था। बाब, बाबर बाबर और राणा सांगा के बीच खानवा के युद्ध हुआ था 1527 में, जिसमें बाबर ने जिहाद के नारा दिया था। आगे देखेंगे 116 नंबर हो जाएगा, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? कश्मीर का अकबर कहा जाता है जैनुद्दीन आबादीन को। कृष्णदेवराय के शासनकाल में बारबोसा जो यात्री था ये विजयनगर आया था। कृष्णदेवराय तुलु वंश के सबसे प्रतापी शासक थे और तुलु वंश के संस्थापक कहेगा तो वीर नरसिंह हो जाएंगे।
कश्मीर पर लोहार वंश के संस्थापक कहेगा कौन थे? कश्मीर पर राज करने वाला लोहार वंश के संस्थापक थे संग्राम राज। आगे देखेंगे 117 नंबर हो जाएगा, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा हो जाएगा फारसी। हम लोग का जो भाषा हिंदी, ये कौन लिपि में लिखा जाता है? तो ये लिपि कहेगा तो हिंदी लिखा जाता है देवनागरी लिपि में। उर्दू भाषा लिखा जाता है नस्तालिक लिपि में। आगे देखेंगे 118 नंबर हो जाएगा, गुरु गोविंद सिंह की हत्या कब हुई थी? गुरु गोविंद सिंह की हत्या हुई थी 1708 में, और कहाँ पे? तो नांदेड़ में। गुरु गोविंद सिंह के जन्म हुआ था पटना बिहार में सोलह सौ छाछठ में। पलासी का युद्ध कहेगा तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, जिसमें अंग्रेजों का कहेगा नेतृत्व किसने किया था? पलासी के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व किए थे रॉबर्ट क्लाइव, और ये किसके बीच हुआ था? तो सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। 119 नंबर हो जाएगा, चौथ और सरदेशमुखी का संबंध किस शासक से था? तो ये हो जाएगा शिवाजी से। ये पड़ोसी राज्य पर लगाए गए कर था। महाराणा प्रताप के घोड़ा के नाम कहेगा तो चेतक हो जाएगा। वारेन हेस्टिंग्स ने बंगाल में लागू किया गया द्वैध शासन को समाप्त किए थे सत्रह सौ बहत्तर में, और द्वैध शासन कहेगा किसने लागू किया था? रॉबर्ट क्लाइव लागू किए थे सत्रह सौ सत्रह सौ पैंसठ में रॉबर्ट क्लाइव लागू किए थे, जिसे समाप्त किए वारेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर में। अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना किया था। आगे देखेंगे 120 नंबर हो जाएगा, गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किसने किया था? गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किए थे गुरु अंगद, जो कि सिखों के दूसरा गुरु थे। लंगर के शुरुआत गुरु नानक किए थे और इसे प्रसिद्ध कौन करवाए थे? तो गुरु अंगद इसे कंटिन्यू या प्रसिद्ध करवाए थे। गुरु रामदास ये सिखों के चौथा गुरु थे, अंगद कहेगा तो दूसरा, अमरदास कहेगा तो ये तीसरा थे। अकबर ने किसे स्वर्ण मंदिर बनाने के लिए अमृतसर में जमीन दान दिए थे? तो ये जमीन दान दिए थे गुरु रामदास को, और अमृतसर का स्वर्ण मंदिर का निर्माण करवाए थे गुरु अर्जुन देव। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हो जाएगा 121 नंबर है। 121 नंबर देखते हैं, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। सूची वन को सूची टू से इसमें क्या करना है? तो मिलान करना है। सूची वन में इमारत है और सूची टू में क्या है? तो निर्माता है। अलाई दरवाज़ा के निर्माण किसने करवाया था? अलाई दरवा अलाई जो दरवाज़ा है इसका निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। आगरा के किले के निर्माण करेगा किसने करवाया था? तो अकबर ने। और उदाउत उदाउतौला के मकबरा जो है इतित मत उदाउद्दौला के मकबरा कहेगा निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाए थे इदितमल उदौला के मकबरा के निर्माण करवाए थे नूरजहाँ ने। और दिल्ली के लाल किला का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहाँ ने। अलाई दरवाज़ा के निर्माण करवाए थे अलाउद्दीन खिलजी। आगरा के किले का निर्माण करवाए थे अकबर। और इतिमद उद दौला के मकबरा का निर्माण करवाए थे नूरजहाँ ने। और दिल्ली के लाल किला के मकबरा कहेगा तो ये दिल्ली के लाल किला शाहजहाँ बनवाए थे। और देख लेते हैं, अकबर द्वारा बनाया गया लाहौर के किला भी, लाहौर के किला, इलाहाबाद के किला, आगरा के किला के निर्माण करवाए थे अकबर ने ही। पंचमहल के भी निर्माण करवाए थे अकबर और बुलंद दरवाज़ा के भी। बुलंद दरवाज़ा के निर्माण अकबर करवाए थे गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। आगे देखेंगे 122 नंबर हो जाएगा। 122 नंबर क्वेश्चन है, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? सिखों में दस गुरु हुए थे और इन दसवें गुरु जो थे गुरु गोविंद सिंह थे। इनका जन्म हुआ था कहाँ पे? तो सोलह सौ छाछठ में पटना में। अमृतसर के संधि हुआ था अठारह सौ नौ में, किसके बीच हुआ था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी और रणजीत सिंह के बीच हुआ था अमृतसर के संधि अठारह सौ नौ में। गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पद की स्थापना किए थे सोलह सौ निन्यानवे में। पानीपत कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है हरियाणा में। आगे देख लेंगे 123 नंबर हो जाएगा, जहानारा द्वारा लिखित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी है। जहानारा द्वारा लिखित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी कौन सा है? तो मुनिस अल अरबाब। मुनिस अल अरबाब ये शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी है जिसने जहाँ जहानारा द्वारा लिखा गया था। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह कहेगा कहाँ पे स्थित है? तो ये राजस्थान के अजमेर में स्थित है। और राजस्थान के हृदय कहेगा किसे कहते हैं? राजस्थान का हृदय कहते हैं अजमेर को। और राजस्थान का स्वर्ग कहेगा तो माउंट आबू को कहते हैं, जो कि जैन धर्म से संबंधित है। 124 नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा अकबर के काल का भूमि का वर्गीकरण नहीं है? तो ये जरीबा जो है अकबर के काल का भूमिकरण नहीं है। बाकी पोलज हो जाएगा, पड़ौती हो जाएगा, बंजर हो जाएगा। ये अकबर काल का भूमि का वर्गीकरण है, जो कि अकबर के काल में भूमि का वर्गीकरण कौन करता था? तो टोडरमल करते थे। 125 नंबर हो जाएगा, सल्तनत काल के दौरान दीवान ए अर्ज जो कि एक सैन्य विभाग था की स्थापना किसने किया था? सल्तनत काल में दीवान ए अर्ज की स्थापना किए थे बलबन ने, जो कि एक सैन्य विभाग था। वही दीवान ए कोही एक कृषि विभाग था। दीवान ए कोही क्या था? तो एक कृषि विभाग था जिसकी स्थापना किए थे एमबीटी यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक ने। 126 नंबर हो जाएगा, कृष्ण देवराय ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के समीप किस उपनगर की स्थापना की थी? तो ये हो जाएगा नागलपुरम की। कृष्ण देवराय ने अपने माता के नाम पर विजयनगर के समीप उपनगर की स्थापना की थी जिसका नाम है नागलपुर। कृष्ण देवराय कहेगा किसके समकालीन थे? तो ये समकालीन थे बाबर के। कृष्ण देवराय ये तुलु वंश के सबसे प्रतापी शासक थे।
और वही विजयनगर की राजधानी कहेगा तो हम्पी हो जाएगा, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी किनारे स्थित है। आगे देखेंगे, कृष्णदेवराय के उपनाम कहेगा तो आंध्र भोज भी है। कृष्णदेवराय के उपनाम कहेगा तो आंध्र भोज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा एक सौ सत्ताईस नंबर हो जाएगा। एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट के शासनकाल में मुगल दरबार बाहर तस्लीम और जमीन बोस लागू किए गए थे? किस मुगल सम्राट के शासनकाल में मुगल दरबार बाहर तस्लीम और जमीन बोस लागू किए गए थे? तो ये शाहजहां के शासनकाल में लागू किए गए थे। अकबर का पूरा नाम कहेगा तो जलालुद्दीन अकबर हो जाएगा। जहांगीर ने न्याय के जंजीर स्थापित किए थे। जहांगीर ने न्याय के जंजीर स्थापित किए थे। तस्लीम और जमीन बोस का जो अर्थ होता था ये होता था जमीन को चूमना, जो कि लागू किए थे शाहजहां ने। औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता है। आगे देखेंगे एक सौ अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, अमीर ए शिकार की पदवी पर बलबन को किसने नियुक्त किया था? अमीर ए शिकार की पदवी पर बलबन ने कहेगा कि बलबन को किसने नियुक्त किया था? तो ये इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान ने उसे अमीर ए शिकार के पद पर नियुक्त किया था। अमीर ए जो शिकार के जो पद है उसका अर्थ क्या होता है? तो हंट का भगवान। अर्थ क्या होता है? तो हंट जो इसका होता है हंट का भगवान होता है अर्थ है। रजिया सुल्तान ने किससे शादी की थी? तो ये शादी की थी अल्तुनिया से, और ये इल्तुतमिश की बेटी थी। एक सौ उनतीस नंबर हो जाएगा, अकबर के राज्य के समय में बिहार कितने सरकारों में बटा हुआ था? तो बिहार अकबर के राज्य में सात सरकारों में बटा हुआ था। दीन ए इलाही के कहेगा कि प्रधान पुरोहित कौन था? दीन ए इलाही के प्रधान पुरोहित अकबर हो जाएंगे। और दीन ए इलाही अपनाने वाला अंतिम हिंदू या प्रथम हिंदू कहेगा तो कौन था? बीरबल दास। अकबर का अंतिम अभियान कौन सा था? तो असीरगढ़। अकबर का अंतिम अभियान हो जाएगा असीरगढ़। एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, मध्यकालीन बिहार में बुनियादी प्रशासनिक इकाई के रूप में परगना को किसने विकसित किया था? तो ये परगना को विकसित किए थे शेरशाह सूरी ने, और शेरशाह सूरी ने पटना शहर को पुनः स्थापित किए थे पंद्रह सौ इकतालीस ईस्वी में। बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया था ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में। ये नालंदा विश्वविद्यालय में आग लगा दिया था जो कि तीन महीना तक जला था। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करेगा तो कुमार गुप्त करवाए थे। अकबर ने दहसला बंदोबस्त, अकबर के जो नवरत्नों में से टोडरमल था उसने दहसला बंदोबस्त लागू किया था। आगे देखेंगे इकतीस नंबर हो जाएगा, इकतीस नंबर है, आलमगीरनामा को किसने लिखा था? आलमगीरनामा को कहेगा किसने लिखा था? मिर्जा मोहम्मद काजिम लिखे थे। आलमगीरनामा को लेखक कहेगा तो मिर्जा मोहम्मद काजिम हो जाएंगे। आगे देखेंगे 132 नंबर हो जाएगा, किसी ने खुद और मुकदमों को इस हद तक पदनावत कर दिया कि उनकी स्त्रियों को मुसलमानों के घर में काम करना पड़ा। कह रहा है कि किसी ने खुद और मुकदमों को इस हद तक पद पदावनत कर दिया कि उनकी स्त्रियों को मुसलमान के घरों में काम करना पड़ा। तो ये कहा किसने किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी किया था। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुआ था और ये मंगोल के आक्रमण से बचने के लिए किसका निर्माण किया था? तो सीरी के किले का निर्माण किया था। बलबन ने बलबन ने लौह एवं रक्त की नीति अपनाई थी और इसने सिजदा एवं पैबोस की प्रथा चालू की थी। सिजदा के अर्थ होता था सर झुकाना और पैबोस के अर्थ होता था पैर छूना। आगे देखेंगे 133 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। 133 नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने सिजदा की परंपरा को प्रारंभ किया? सिजदा और पैबोस की परंपरा लागू किए थे बलबन। सिजदा के अर्थ होता था सर झुकाना और पैबोस का अर्थ होता था पैर छूना। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी जो था लाहौर बनाए थे और इनके बाद इल्तुतमिश जब शासक बने तो अपनी राजधानी लाहौर से स्थानांतरित करके दिल्ली बनाए थे। मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा चल, चालू किए थे और इन्होंने अपनी जो राजधानी था दिल्ली से देवगिरी स्थानांतरित किए। मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी स्थानांतरित किए थे। अलाउद्दीन खिलजी के कार्यकाल में जो कर था भू राजस्व का एक बटे दो भाग था। आगे देखेंगे 134 नंबर हो जाएगा, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? भारत के अंतिम मुगल शासक कहेगा तो बहादुर शाह जफर द्वितीय थे और इन्हें अंग्रेज कहाँ निर्वासित किए थे? तो रंगून में। शाहजहाँ को मुगल काल के स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। मुहम्मद शाह का उपनाम कहेगा तो रंगीला बादशाह है। बाबर ने भारत पर 5 बार आक्रमण किया था। 135 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, 1756 में सिराज उद-दौला के खाली स्थान के बाद बंगाल के नवाब बने। तो 1756 में सिराज उद-दौला के बाद कहेगा कौन सा बंगाल के नवाब बने थे? तो अलीवर्दी खां बने थे। और वही अंग्रेजों ने कहेगा कि किसे बंगाल के नवाब बनाया था? तो मीर जाफर को हटाकर मीर कासिम को अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब बनाए और मीर जाफर ने ही बंगाल के सिराजुद्दौला को धोखा दिया था। मीर जाफर ने ही सिराजुद्दौला के धोखा दिया था। बंगाल के पहला अगर नवाब कहेगा तो बंगाल के पहला नवाब हो जाएंगे मुर्शिद कुली खां। बंगाल के पहला नवाब कौन थे? मुर्शिद कुली खां। और वही सिराजुद्दौला के धोखा दिए थे मीर जाफर।
आगे देखेंगे एक सौ छत्तीस नंबर हो जाएगा। फिरोज शाह तुगलक के दौरान नहरों के बनाने और रख रखाव के खर्चे के द्वारा खाली स्थान किसके द्वारा वहन किए जाते थे? फिरोज शाह तुगलक के दौरान नहरों के बनाने और रख रखाव के खर्चा मतलब कहाँ से दिया जाता था? तो ये राज्य के राज्य के खर्च से दिया जाता था। फिरोज शाह तुगलक ने सर्वाधिक अपने काल में नहर निर्माण खुदवाए थे, यानी कि बनवाए थे, और इसकी प्रथा जो शुरुआत किए थे गयासुद्दीन तुगलक किए थे, और इन्होंने सिंचाई प्रणाली की सर्वाधिक विकसित की थी। आगे देखेंगे एक सौ सैंतीस नंबर हो जाएगा। आईने ए अकबरी किसने लिखी थी? आईने अकबरी लिखे थे अबुल फजल, जो कि फारसी भाषा में लिखे थे। और रामायण के कहेगा फारसी भाषा में अनुवाद किसने करवाया था? अब्दुल कादिर बदायूनी ने। रामायण को फारसी भाषा में अनुवाद करवाए थे अब्दुल कादिर बदायूनी ने। तबकात ए नसीरी पुस्तक के लेखक कहेगा तो मिनहाज उस सिराज हो जाएंगे। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर का महानतम शासक कौन था? विजयनगर के महानतम शासक थे कृष्णदेव राय, और ये किस वंश के थे? तो तुलु वंश के। तुलु वंश के संस्थापक कहेगा तो वीर नरसिंह थे। कृष्णदेव राय जो थे ये भाबर ये बाबर के समकालीन थे और बाबर ने इन्हें भारत के सबसे बहादुर शासक बताया था। संगम संगम वंश के जो प्रतापी शासक थे, संगम वंश के प्रतापी शासक हो जाएंगे देवराय द्वितीय। संगम वंश के प्रतापी शासक देवराय द्वितीय थे। एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, समृद्धि ने षड्यंत्र और विद्रोह को जन्म दिया तथा दरिद्रता, स्थायित्व और शांति की गारंटी देती है, यह किसने कहा था? अब से पढ़ते हैं, समृद्धि ने षड्यंत्र और विद्रोह को जन्म दिया तथा दरिद्रता, स्थायित्व और शांति की गारंटी देती है, यह किसने कहा था? तो ये कहे थे जियाउद्दीन बरनी ने। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बाकी कुछ ऑप्शन है देख लेते हैं। अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे। इब्न बतूता ये मोरक्को के निवासी थे, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में भारत आए थे। आगे देख लेंगे, एक सौ चालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सही रूप में सुमेलित नहीं है? तो इसमें जमात खान मस्जिद का निर्माण बलबन नहीं कराए थे, ये जमात खान मस्जिद का निर्माण करवाए थे खिरिज खां। कुतुब मीनार के निर्माण कहेगा पूरा किसने करवाया था? इल्तुतमिश करवाए थे, जबकि नींव रखे थे कुतुबुद्दीन ऐबक ने। हिसार के निर्माण करवाए थे फिरोज शाह तुगलक ने। अलाई दरवाजा के निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने।
आगे देखेंगे 141 नंबर हो जाएगा, विजयनगर साम्राज्य में अमृत शब्द का अर्थ क्या था? सैनिकों का अनुदान। विजयनगर की राजधानी कहेगा तो हम्पी, जो कि कर्नाटक में स्थित है, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे। और विजयनगर साम्राज्य का स्थापना किया था हरिहर एवं बुक्का दोनों भाई ने तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। आगे देखेंगे 142 नंबर हो जाएगा, औरंगजेब की मृत्यु हुई थी। औरंगजेब की मृत्यु हुआ था 1707 में और 1708 में गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हुआ था नांदेड़ में। औरंगजेब की मृत्यु हुआ था 1707 में और गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हुआ था 1708 में। 143 नंबर हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आए प्रसिद्ध मुस्लिम खोजकर्ता इब्न बतूता किस देश के थे? इब्न बतूता मोरक्को के निवासी था और ये आया था भारत 1333 ईस्वी में। इसकी पुस्तक के नाम कहेगा तो रेहला हो जाएगा। आगे देखेंगे, ये लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो के लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। कुछ सुझाव या सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सुबह स्टडी। Thank you.